नमस्कार दोस्तो जै बजरंग बली, चैशिफ शंकर, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे योट्यूब चैनल में, आप लोगों के जीवन में कुछ ऐसी घटना होने वाली है, जिसके कारण दोस्तो एक ऐसा व्यक्ति आपके सामने आएगा, जो आपके पीछे हाथ पड़ा है, और बस आपको बर्बात करने के बारे में सोचता रहता है, जि हाँ दोस्तो, इसके साथी साथ जीवन में कुछ बड़े चमतकार भी होने वाली है, जिनकी वज़ा से आपके राशिके जातकों के जीवन की सारी की सारी समस्या, सारी की सारी दुख तकलीवों से और सारे की सारे कस्टों से आपको छुटकारा प्राप होने वाला है। दोस्तों आपको मैं ये बता दू किशिव शंकर की करपा से और पजरंग बली के आशिरवाद से जो ये व्यक्ती है ये अब आपका पीचा छोड़ के कहीं और जाने वाला है आपकी जिन्दगी से दूर इस व्यक्ती ने आपको बहुत रोलाया है बहुत सताय है लेकिन दोस् दोस्तों आपकी जिन्दगी में जो बोरे दोर चल रहे हैं आपकी जिन्दगी में जो आज इतना खराब इस्तिती बनी हुई है इसकी वज़ा दोस्तों कोई और नहीं बलकि वही व्यक्ती है जो पिछले कुछ समय से आप लोगों के पीछे पड़े हैं ये दोस्तों ये व तो दोस्तो वीडियो बहुत जादा महधपून होने वाली है इसे अंतक देखिएगा वा इसका लाब भी अवशे प्राप्त करिएगा वीडियो पूरी तरह से ग्रह गोचर के अधार बर बनाई गई है और सौ प्रतीशक सटीग बैठने वाली है तो इसे अंतक देखिएगा क लेकि दोस्तो बाद में पच्टाने से कोई भी लाब आपको नहीं मिलेगा बहुत सारे लोग यही गलतिया करते हैं कि मौका मिलने पर उसका सही लाब नहीं उठा पाते हैं और बाद में बहुत जादा पच्टाने लग जाते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू कर जैश्री राम अवश्य लिखे ताकि दोस्तो हनुमान का अश्रवात प्राप्त होगा और आपकी प्रतेक मनोकामना पूरी हो जाएगी जिन्दगी में जो भी तकलीफे हैं वे सब समाप्त हो जाएगी दोस्तो आपको बता दें कि आप जिससे भी दोस्ती करते हैं उससे कुष्टी हो जाती है जिसका भला करते हैं वही आपके साथ में बुरा करने लग जाता है आपको बहुत जादा इस समय टेंशन हो रही है यदि आप लोग करें भी तो क्या कर सकते हैं आप लोग बहुत दीस कि अगर आपकी वजह से किसी भी इंसान को आहत होती है किसी को भी यदि दुख भी होता है तो उसकी सजा आपको अवश्य मिलती है फिर आप लोग अच्छे और शीदे स्वभाव होने का कोई भी लाब आप लोग नहीं ले पाते हैं आपको बता दू दोस्तों कि यदि आप लोग सीधे हैं तो इतने सीधे मत रहिए कि कोई आपसे बुरे कारे भी आसानी से करवा सके इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि अच्छाई के लिए आपको कारे करना है और जिन्दगी में बहुत जादा सीधे सरल रहिए नरम दिल के इंसान रहिए दोस्तों आपको इससे बहुत जादा लाब देखने को मिलेगा लेकिन आपको किसी की बातों में आपके बेवकूब बनने की आवशकता नहीं है दोस्तों बताएं कि भगवान की घर देर है लेकिन अधेर नहीं है चाहे आपको सजा मिली हो या फिर आपको फल भी क्यों ना मिलना हो दोस्तों इश्वेर की घर सब मिलता है लेकिन आपको देर से मिल सकता है तो किसी को जल्दी भी मिल जाता है याद रखें कि कल्यूग में तो इसके साथी साथ देखने को भी मिला है कि आज किसी के लिए अगर आप बुरा करेंगे तो कल आपके संग अवश्य ही बुरा होगा लेकिन किसी किसी के साथ में थोड़ा देड़ चीस होता है इसलिए आपको लगता है कि शायद भगवान हमारी नहीं सुनता तभी जिस व्यक्ति ने हमारे साथ इतना गलत किया है उसका बाल भी बाकर नहीं हो पाता याद रखें कि ऐसा आप बिल्कुल ना करें कि हमने तो पिछले समय बुरे कारे किये थे करके देख लिए कुछ भी नहीं होता है हमारे संग ऐसा सोचने की भूल ना करें आपको बता दू बाद में बहुत ज़्यादा आप पच्छता सकते हैं देखे दोस्तों आप बात करते हैं कि वेलोग कौन है जो आपको बुरा व्यक्ति बनाना चाहते हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सची श्रदा से जैश्री राम हमारे कस्टो को दूर करो हमारे घर में आपका स्वागत है अवशे रिखें तो दोस्तों बता दे आपको आपके भलाई जो वेक्ति नहीं चाहते हैं आप किस प्रकार बरबाद हो जाए इसके बारे में वे दिनरात सोचते हैं दोस्तों बता दे ये बहुत बात कहते हैं कि तुम आगे बड़ो हम तुम्हारे साथ हैं आप इस चीज को समझ जाएए कि यही लोग हैं कि जो सिर्फ आपको पेड़ पर चरहने का कारे करते हैं लेकिन उतारने का कारे वे नहीं जानते हैं कुछ लोग होते हैं दोस्तों कि ऐसे कारे में आपको फसा सकत जहां से आप लोग जल्दी निकल नहीं सकते पहले तो वह यह कहिंगे कि सब आपके साथ हैं लेकिन जब आप उस चीज पर लगेंगे तो धीरी धीरे करके सब व्यक्ति आपके साथ छोड़ देंगे और पिछले समय कुछ लोगों ने ऐसा ही कुछ आपके साथ किया है सब ने व्यक्तियों से हमेशा बच के रहे जिंदगी में तो आप फायदे भी रहेंगे दोस्तो आप अच्छे कारे करेंगे अगर अबी से तो भी आपकी जो भी पाप होगा सब प्रास्चित हो जाएगा दोस्तो भगवान के सबी शिश्य होते हैं सबी उनके बालक होते हैं इसलि तो दोस्तो भगवान शमा करने के लिए हमेशा आपके पास उपलवद रहते हैं, आपको ये भी बता दू कि आप से यह दी बूल चूक में कोई गलती हो गई है, तो दोस्तो वह भगवान आपके माफ कर देगा, इसलिए आप लोगों को ईश्वर पर ही भरोसा रखना है, लो आपके मन में आपकी गहराई में ऐसे विचार डालते हैं कि आप लोग अपने जीवन से निराशा मैसूस करने लग जाते हैं हमारे अंदर लणने की शमताय कम होने लग जाती हैं और गहरे नकरात्मक विजार हमारे मन में घर करने लगते हैं ठीक दोस्तों इसके विपरीद आ पिर आप नौकरी वगेरा भी करते हैं तो वहाँ पर भी कहीं न कहीं आपके स्थिती मजबूत होने जा रही है लेकिन दोस्तों इससे पहले जो हमने आपको इन लोगों के बारे में बताया इनसे आप खास सावधान रहें तो ये आप लोगों के भविश्य के लिए काफी बह तर रहेगा इसलिए दोस्तों आपको इक खास उपाय करने हैं तब ही आप कई बड़ी परिशानियों से बच सकते हैं आप सौभाव से बहत नरम दिल इल्चान हैं और दोस्तों इसी बात का लाब लोग दोस्तों उठाते हैं और आपकी भावराओं के साथ खिलवाल करते र रहते हैं इसके साथी साथ आपकी धंदौलत आपके मान सम्मान को भी लूटते रहते हैं लोग आपकी पीट के पीछे आपके बारे में ऐसी अनाप्षना बाते भी कह जाते हैं जिसे सुनकर दोस्तों आप दंग रह जाते हैं और गहरी सोच में पढ़ जाते हैं जिनके ये बेहत सतर्क रहने का समय है इस समय आपको किसी के ऊपर अंद विश्वास नहीं करना है आप दोस्तों बता दें यदि आख मुन कर भरोसा करेंगे और अपने जीवन की बड़ी जिम्मेदारी किसी और को दे देंगे तो 100% आपको दोका ही मिलेगा इस वीडियो में दोस्तो हम आपको बता देंगे कि वे कोहन इंसान है जो आपको पूरी तरह बरबात कर रहे हैं इसलिए कई वर्षों से आपके पीछे भी पड़े हैं यदि दोस्तों आप उनसे और भी ज़्यादा सफर प्राप्त करेंगे हच्चे ज़्यादा दोस्तों मंदली कमाएंगे तो वे आपको जान से भी मार सकता है दोस्तों यदि आप चाते हैं कि उनसे आप आगे ना बढ़े जी हैं दोस्तों लेकिन आपको बता दे कि ईश्वर के आशिरवाद से आप आगे निकल गए हैं तो वो इंसान आपको मौत के खायट उटारना चाते हैं दोस्तों हम आपको बता और इस इनसान को जानना भी बहुत मुश्किल है कि जिस इनसान के ऊपर आपने भरोसा किया उनसे आपने प्रेम किया जिस्के लिए आपने दोस्तों अपने सब कुछ निचावर कर दिया उसके लिए आपने हर रिष्टे को ठुकराया अंतिम सास तक दोस्तों उनकी आप मदद करते हैं चाहे इसके लिए आपको किदरे भी परेशानी जहलनी क्यों न पड़े आप उसके लिए सब कुछ करने को तयार है इसलिए दोस्तों आपको बता दें धोके बाद लोगों से पैचानने में समय लगता है क्योंकि सब को आप अपना समझते हैं और दोस्तों आपके अपनों में ही आपके दुश्मन छिपे हुए हैं यदि आप प्यार मोहब्बत में भी पढ़ रहे हैं तो साफधानी वरते हो सकता है कि जिस लड़की को ये लड़के को आप पसंद करते हैं वे आप से नहीं आपके पैसों से या फिर आपकी धन्दौलत को प्यार करती हो आपको उस व्यक्ति को आजमाना होगा आपको उसे आजमाना ही होगा नहीं तो दोस्तों जीवन काल में आप बड़ा पच्टाएंगे आपके पीछे दुश्मनों की कमी नहीं है जो आपको धूका दे आपको दोस्तों इन नाम लोगों से बचकर भी रहना है जिनका शुरू अक्षर है दोस्तों का, मा, दा, और सा, और ता इन नाम वालों से दोस्तों आपको बचकर रहना होगा आपके जिन्दगी में यदि यह लोग हैं तो आपकी बरबादी यह सिर्फ चाहेंगे तो इन सभी बातों को आप लोगों को अपने जीवेट में उतार कर सफलता का मार्क चुनना होगा और ऐसे दूसरे लोगों से आप दर किनारा कर दें आप दोस्तों परतेक शनीवार और मंगलवार के दिन शनी मंदिर जाकर सरसो के तेल का दीबग जलाएं इसके साथी मंगलवार के दिन जाकर के भी आप मोती चुर के लड़ू चड़ा सकते हैं साती शनी को मजबूत करने के लिए सुभा के समय पीपल की जड़ में एक लोटा जल डाले आपका जीवन दोस्तों मंगल में हो जाएगा तो दोस्तों आशा करती हूँ के आपको मेरी मेहनत अच्छी लगी हो जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब् सब्सक्राइब जरूर करें अन तक जुड़े रहने के लिए आप सब्सक्राइबें